Hello friends, welcome to my YouTube channel BS Study. So this video is presented by me Gaurav Bassi. तो अपने बारे में खुद बता दूं तो अभी मैं पीएचडी कर रहा हूं आईआईटी रोपड़ से। तो मेरा टारगेट यही होता है कि आपको कोई भी गेट रिगार्डिंग या नेट रिगार्डिंग जो भी फ्री मटेरियल मिलता है वो आपको मैं प्रोवाइड करूं, क्योंकि मैंने जो GATE exam four times clear किया है। तो मेरा यही मोटिव होता है कि आप जो कोचिंग नहीं ले सकते और उनको उनकी मैक्सिमम हेल्प करूं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप प्रीवियस ईयर्स पेपर जो कंप्लीट आपके पेपर होंगे और उसके साथ आपको Answer key होगी वो आपको आप कैसे डाउनलोड करनी है। तो आपने सबसे पहले अपने गूगल पर जाना है, तो वहाँ पर आपने सर्च करना है गेट, जैसे मैंने पहले से सर्च किया है प्रीवियस ईयर्स पेपर, ओके। आपने सर्च करना है GATE Previous Years paper. तो आप इसको हम सर्च करेंगे तो क्या आता है आपके सामने, ये आपके पास ये डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट खुल जाएगी। आपने सबसे जो फर्स्ट वेबसाइट है देख सकते हैं जैम आई आई टी के जी पी, इस पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। इस पर आप क्लिक करते हैं हम क्या आता है आपके सामने, देखिए और पेज आ गया है आपके सामने। आप देख सकते हैं जहाँ पर लिखा है GATE question paper and answer key, ठीक है। तो आपके लिए मैं जूम कर देता हूँ। तो जहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ पर लिखा है सिलेक्ट, सिलेक्ट में आपका क्या आएगा, डिफरेंट डिफरेंट्स आपके सब्जेक्ट हैं, जो जैसे कोई इंजीनियरिंग कर रहा है तो aerospace engineering, agriculture engineering, architecture, ठीक है। इसमें जो भी गेट में जो सब पेपर आते हैं सभी की लिस्ट दी हुई है। तो आपको मैं एक सैंपल, सैंपल तौर के आप अपना खुद का जो सब्जेक्ट मेरा है फिजिक्स का वो डाउनलोड कर देता हूँ। तो जहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ फिजिक्स, ओके। तो जहाँ पर आप देख सकते हैं on right and left hand side, ठीक है, जहाँ पर सेलेक्ट है, सेलेक्ट में जहाँ पर क्या है, आप किस ईयर का पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं। सपोज करो मैं जहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये अभी नहीं आएगा क्योंकि अभी ये तो पेपर होना है। तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइनटीन, एटीन, सेवनटीन, मतलब सभी आपके प्रीवियस जिस पेपर के पेपर जो हुए हैं गेट के वो आप डाउनलोड कर सकते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम 2007, ठीक है। अभी आपका मैं सपोज करता हूँ, सपोज कर लो मैं अभी लेटेस्ट जो हुआ है 2020 का पेपर है तो उसको मैं क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। जहाँ पर आएगा आप ऑप्शन गो, तो हम जहाँ पर गो क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं जहाँ पर आपका एक पीडीएफ राइट हैंड साइड पे शो करा है वो, ठीक है। उसको आपने हमने क्लिक करना है, ठीक है। आप पीडीएफ क्लिक करेंगे तो उसमें सारे आपके क्वेश्चंस और उसके आंसर किया जाएगी। तो जहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो जहाँ पर देख सकती है ये आ गया है, डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो देखिए आपके सामने जो पेपर होता है वो आपके सामने आ चुका है, ठीक है। इसमें सारा पेपर जो आपका ऑफिशियली जो फाइनल गेट एग्जाम में होता है तो आपका आता है वो, ठीक है। जहाँ पर देख सकते हैं इसमें five to five mark carry marks जो क्वेश्चन है वो आपके आ गए हैं, ठीक है। और उसके नीचे 2 मार्क्स के क्वेश्चन है वो आपको दिए हैं, ठीक है। ऐसा सारा आपका पेपर जो पीडीएफ फॉर्म में ओपन हो जाएगा। इससे ये है कि आपका बेनिफिट ये है कि आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, कि आपको आप टाइम लिमिट सेट कर सकते हैं खुद ही अपने घर कि हाँ मैं इतने टाइम में कितने मेरे मैक्सिमम क्वेश्चन होते हैं। तो आप देख सकते हैं सारा पर जो एटीन पेज का पीडीएफ में ओपन हो चुका है। इसका प्रिंट निकाल सकते हो कहीं भी बाहर से, ठीक है। तो आपको ये है कि आपको खुद ये मटेरियल सारा आपका क्या है ऑफिशियली जो गेट की वेबसाइट है, मतलब कह सकते हैं आई I T के जी पी से मिल रहा है। तो लास्ट पे आप देख सकते हैं आंसर की भी आपकी मेंशन की है, ठीक है, जहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी आंसर की भी मेंशन की है। और इसमें देख सकते हैं जी जी ए का मतलब होता है जनरल एप्टीट्यूड, और नीचे आपका कह सकते हैं जो पी एच का मतलब ये है कि आपके फिजिक्स रिलेटेड न्यूमेरिक न्यूमेरिकल्स हैं सारे, ठीक है। और इसमें एम सी क्यू का मतलब होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें आपको चार ऑप्शन देते हैं। और एन ए टी मतलब आपका कह सकते हैं न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड टेस्ट, मतलब न्यूमेरिकल जो होते हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं जहाँ पर आपका ये आंसर की से पता लग जाता है कि जो आपका आंसर है न्यूमेरिकल में कई बार आपका एग्जैक्ट, अगर कोई एग्जैक्ट आंसर आया तो टू जैसे जहाँ पर है तो टू मानते हैं वो, और कई बार रेंज होती है जैसे फोर्टीन से फिफ्टीन, अगर इसके बीच आपका वो आंसर आ रहा है तो वो करेक्ट होगा, ठीक है। तो जैसे आपको न्यूमेरिकल कैसे आते हैं वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं आपके सामने 53, क्योंकि मैं वन बाई वन नेक्स्ट अपनी जो वीडियो बनाऊंगा उसमें हम प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर है वन बाई वन जो क्वेश्चन आए हैं वो मैं डिस्कस करूंगा। और ये जस्ट वीडियो है कि आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और आपको आइडिया हो जाए कि हाँ ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये वीडियो सभी के लिए है, कोई भी आप पेपर दे रहे हैं इंजीनियरिंग का या कोई फिजिक्स केमिस्ट्री का, सभी के लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.